हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Rekha's Beauty World में। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को दिल से thank you कि आप लोगों ने मुझे इतना सपोर्ट किया, इतने प्यारे प्यारे आप कमेंट्स करते हैं, मुझे बहुत खुशी होती है और अपना सपोर्ट, अपना प्यार मेरे साथ इसी तरह बनाए रखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो तो दोस्तों, मैंने लास्ट वीक आप सभी से पूछा था कि मैं पहले पैराफिन वैक्स का फेशियल का डेमो पहले दूं या फिर एंटी एजिंग का। तो बहुत सारे कमेंट पैराफिन वैक्स के लिए आए थे, तो मैं पहले पैराफिन वैक्स की थ्योरी एंड डेमो दूंगी, उसके बाद मैं आपको एंटी एजिंग का भी दूंगी, ठीक है। तो आज का वीडियो हमारा पैराफिन वैक्स की थ्योरी है, देन कल या परसों तक मैं आपको इसका डेमो भी दे दूंगी। तो जो पैराफिन वैक्स होती है दोस्तों, पैराफिन वैक्स फेशियल में हम पैराफिन वैक्स का यूज करते हैं। पैराफिन वैक्स जो होती है वो एक सॉलिड मोम होता है जिसका यूज हम फेशियल ट्रीटमेंट्स में करते हैं। हम इसका यूज फेशियल्स में भी करते हैं और पैराफिन वैक्स का यूज हम मैनिकेयर पेडिकेयर में भी करते हैं, क्योंकि जो पैराफिन होती है ना वो हमारे पेन में, पेन से रिलीफ देने में भी हमें हेल्प करती है, पेन से राहत देती है, दर्द से राहत देती है। तो इसका यूज हम मैनिकेयर पेडिकेयर में भी करते हैं। तो दोस्तों, पैराफिन वैक्स फेशियल को करने में आपको टाइम लगेगा डेढ़ घंटे का, आपके पास डेढ़ घंटा मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। सुटेबल फॉर स्किन टाइप, कौन सी स्किन टाइप पर आपको करना चाहिए पैराफिन वैक्स फेशियल, आप किस तरह की स्किन पर कर सकते हैं। तो पैराफिन वैक्स फेशियल है ड्राई स्किन के लिए एंड एजिंग स्किन के लिए। ड्राई और एजिंग स्किन पर आप पैराफिन वैक्स फेशियल दे सकते हैं, क्योंकि जो पैराफिन वैक्स होती है वो आपकी स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करने में हेल्प करती है और ड्राई स्किन को, एजिंग स्किन को हाइड्रेशन की बहुत नीड होती है। तो पैराफिन वैक्स फेशियल हम करेंगे ड्राई एंड एजिंग स्किन पर। तो दोस्तों, पैराफिन वैक्स फेशियल के प्रोसीजर को जानने से पहले हम इसके बेनिफिट्स को जान लेते हैं कि क्या-क्या फायदे, क्या-क्या लाभ हमें पैराफिन वैक्स फेशियल को करने से मिलेंगे, ठीक है। तो अगर पैराफिन वैक्स फेशियल करते हैं आप तो आपको सबसे पहला बेनिफिट ये मिलता है कि ये एक हाइड्रेटिंग ट्रीटमेंट है और आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट करता है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि हम ड्राई स्किन पर यूज करेंगे तो ड्राई स्किन को हाइड्रेशन की नीड होती है, तो इसीलिए ये हमारी स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है और जो हमारी हमारी जो स्किन होती है वो हाइड्रेट रहती है तो वो डल नजर नहीं आती, ठीक है। तो सबसे पहला बड़ा बेनिफिट हमें ये मिल रहा है कि हमारी स्किन बहुत अच्छे से हाइड्रेट रहती है। नेक्स्ट बेनिफिट है दोस्तों, ये हमारी स्किन में टाइटनिंग एंड टोनिंग इफेक्ट देता है। हमारी स्किन में कसाव लाने में हमारी हेल्प करता है, क्योंकि जैसे हमारी उम्र बढ़ने लग जाती है, हम एजिंग की तरफ जाने लगते हैं, तो हमारी जो स्किन होती है वो लूज होने लग जाती है, ढीली होने लग जाती है। तो हमारी स्किन में टाइटनिंग एंड टोनिंग इफेक्ट देने में हमारी हेल्प करता है पैराफिन वैक्स फेशियल। और ये हमें पेन से रिलीफ भी देता है, हमारे टायर्ड मसल्स को रिलैक्स करने में हमारी हेल्प करता है, दर्द से राहत पाने के लिए भी हमारी हेल्प करता है पैराफिन वैक्स, ठीक है।
और उसके बाद hydrate making it soft and smooth, हमारी स्किन बहुत अच्छे से सॉफ्ट और स्मूथ हो जाती है, मुलायम नजर आती है हमारी स्किन, क्योंकि हमारी स्किन अच्छे से हाइड्रेट हो जाती है, क्योंकि ये एक हाइड्रेटिंग ट्रीटमेंट है, तो हमारी स्किन बहुत ही सॉफ्ट स्मूथ हो जाती है। पैराफिन वैक्स फेशियल जब हम अप्लाई करते हैं, जो हम जब पैराफिन वैक्स यूज करते हैं ना फेस पर, तो हम वो थोड़ी सी वार्म होती है, बहुत हल्की सी वार्म होती है, गर्म होती है। जब हम उसे अप्लाई करते हैं फेस पर तो जो हमारे ब्लड वेसल्स होते हैं वो एक्सपेंड हो जाते हैं, और जब ब्लड वेसल एक्सपेंड होंगे तो ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से होता है, और ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा तो ऑब्वियसली आपकी स्किन पर एक नेचुरल ग्लो आता है। ठीक है, तो ब्लड सर्कुलेशन में भी हेल्प करता है हमारा पैराफिन वैक्स फेशियल। एंड आपकी स्किन में जो भी टॉक्सिन्स होते हैं उसे स्किन से बाहर निकालने में हेल्प करता है। और it help to minimise superficial wrinkles and lines, जो फेस पर रिंकल्स और फाइन लाइंस आ जाती हैं उम्र बढ़ने के साथ साथ, तो उनको भी थोड़ा मिनिमाइज करता है, रिड्यूस करने में हमारी हेल्प करता है। नेक्स्ट है हमारा दोस्तों बेनिफिट्स के बाद हमारे प्रोडक्ट्स के क्या क्या सामान हमें चाहिए, तो क्लेंजर, टोनर एंड स्क्रब ले लेंगे आप अकॉर्डिंग टू स्किन टाइप। उसके बाद आपको चाहिए आ, मसाज के लिए क्रीम, तो आप पिस्ता क्रीम ले सकते हैं या फिर आप कोई भी यानी रिच क्रीम ले सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा, हमें वैक्स चाहिए, पैराफिन वैक्स चाहिए आपको, लोशन एंड सनस्क्रीन। और आप अपनी पूरी बेसिक ट्रॉली ले लेंगे, जो फेशियल की बेसिक ट्रॉली होती है, जिसमें हमारे स्पैचुला, ब्रशेस, बाउल, कॉटन ये सब आ जाता है। नेक्स्ट है हमारा प्रोसीजर। अब हम प्रोसीजर देख लेते हैं कि क्या तरीका है पैराफिन वैक्स फेशियल ट्रीटमेंट को करने का। ठीक है, तो सबसे पहले क्लाइंट काउंसलिंग, हर एक प्रोसीजर का सबसे पहला स्टेप होता है क्लाइंट काउंसलिंग। उसके बाद आप अपने क्लाइंट को बेड या चेयर जहां पर भी आप अपना ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं क्लाइंट का, वहां पर कंफर्टेबल कराएंगे। और उसके बाद आप अपने हैंड्स को सैनिटाइज करेंगे या फिर अपने हैंड्स को वॉश करने भी कर वॉश भी कर सकते हैं। उसके बाद आप क्लाइंट की करेंगे फ्रंट की draping with medium towel, medium towel के साथ फ्रंट ड्रैपिंग करेंगे। नेक्स्ट हम करेंगे दो मिनट का हार्मोनाइजेशन। उसके बाद हम करेंगे, हमारा स्टेप है हेड ड्रैपिंग करेंगे। हेड ड्रैपिंग हमें हार्मोनाइजेशन के बाद करना है, वो भी मीडियम टॉवल के साथ करेंगे या फिर आप और डिस्पोजेबल हेडबैंड के साथ भी आप कर सकते हैं। प्रॉपर हेयर लाइन को पूरा अच्छे से कवर करेंगे ताकि प्रोडक्ट्स क्लाइंट्स के हेयर्स में ना जाए। ठीक है, उसके बाद ये हमने प्रिपरेशन कर ली अपने ट्रीटमेंट को करने की। नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे। उसके बाद हमें करना है रिमूव मेकअप। अगर क्लाइंट ने कोई भी मेकअप वेयर किया हुआ है पहले से, लिपस्टिक या फिर कोई भी बेस, बीवीसीसी क्रीम, तो आप पहले उसे अच्छे से रिमूव करेंगे। मेकअप रिमूवर की हेल्प से आप कर सकते हैं या फिर वेट कॉटन से या फिर बेबी ऑयल से भी। आई मेकअप को रिमूव करने के लिए आप बेबी ऑयल का यूज कीजिए।
नेक्स्ट स्टेप है हमारा, नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों clean face and neck with moist cotton. उसके बाद जब आपने मेकअप रिमूव कर दिया है तो उसके बाद आपको गीला कॉटन लेना है और उससे अच्छे से फेस को वाइप करना है, अच्छे से फेस को क्लीन करना है, ठीक है। वेट रिमूव, मेकअप रिमूव के बाद वेट कॉटन क्लीनिंग के बाद हमें करनी है क्लेंजर क्लीनिंग। आप क्लेंजर लेंगे अपनी फिंगर टिप्स पे और उसको सर्कुलर मोशन में आपको दो मिनट तक क्लेंजर क्लीनिंग करनी है। दो से तीन मिनट आपको क्लेंजर क्लीनिंग करनी होती है, इससे ज्यादा आप नहीं करेंगे। नेक्स्ट स्टेप है हमारा, उसके बाद हम करेंगे टोनिंग। पूरे फेस को अच्छे से डैबिंग मोशन में हम टोन करेंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है स्क्रब। ओटमील स्क्रब ले सकते हैं आप या फिर आमंड स्क्रब भी ले सकते हैं। ड्राई स्किन के लिए आमंड स्क्रीम, आमंड स्क्रब जो होता है वो बेस्ट होता है, तो आप आमंड स्क्रब भी ले सकते हैं या फिर ओटमील स्क्रब भी आप ले सकते हैं। अगर थोड़ी सेंसिटिविटी की तरफ है स्किन तो आप ओटमील स्क्रब ले लीजिएगा। नेक्स्ट स्क्रब को अप्लाई करने के बाद दो से तीन मिनट तक हम उसे छोड़ देंगे इसी तरीके से, और उसके बाद वाटर टच लेके फिंगर टिप्स से उसे हल्के हल्के मसाज करेंगे। दो से तीन मिनट तक करना है ये भी हमें। आप फिंगर टिप्स का यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप फ्रीमेटर ब्रश के साथ भी कर सकते हैं। फ्रीमेटर ब्रश का यूज आप सेंसिटिव स्किन पर मत कीजिएगा। नेक्स्ट, अब जब हम स्क्रबिंग कर देंगे तो उसे अच्छे से क्लीन कर लेना है हमें। वेट कॉटन वेट कॉटन की हेल्प से हम उसे वाइप कर लेंगे। और अगर रिक्वायरमेंट है, आपको लग रहा है कि हॉट कंप्रेशन की रिक्वायरमेंट है तो आप स्टीम भी देंगे, अगर नहीं है तो आप इस वाले स्टेप को स्किप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप हॉट कंप्रेशन दे रहे हैं तो आप black head and white heads को रिमूव करेंगे। Then जब आप black head and white heads को रिमूव कर देंगे तो आप कोल्ड कंप्रेशन देंगे, ये मस्ट है। अगर आपने हॉट कंप्रेशन दिया है तो आपको कोल्ड कंप्रेशन भी देना है ज़रूर। उसके बाद हमारी आ, हमारा स्टेप है नेक्स्ट मसाज का। अब हम बहुत अच्छे से हमें मसाज करनी है। मसाज बहुत अच्छी होनी चाहिए आपकी। पंद्रह से बीस मिनट तक आप मसाज करेंगे। यहाँ पर हम जो हमारे बेसिक स्टेप होते हैं, जो हमारी क्लासिकल मसाज होती है, वो सारे स्टेप भी हम करेंगे और प्लस उसके साथ हम एंटी एजिंग मसाज भी यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो दोनों को मिक्स मैच करके करेंगे। मैंने आपको जो क्लासिकल मसाज है उसके बारे में तो मैंने आपको बता दिए हैं, उसके सारे स्टेप भी बता दिए हैं, उसके नोट्स भी आपको दे दिए हैं कि कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, बट मैंने आपको अभी एंटी एजिंग मसाज के स्टेप्स नहीं बताए हैं, तो वो भी मैं आपको बताती हूँ जल्दी ही। तो हम यहाँ पर एंटी एजिंग मसाज का भी यूज़ करेंगे क्योंकि हम एजिंग स्किन पर भी कर रहे हैं इसे, तो हम एंटी एजिंग मसाज के स्टेप्स भी फॉलो करेंगे।
उसके बाद जब हमारी मसाज की एप्लीकेशन हो जाएगी, हम मसाज कर देंगे अच्छे से। उसके बाद हमें जिस क्रीम से हमने मसाज की है उस क्रीम की एक लेयर हम अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर देंगे। अगर आप क्रीम की लेयर नहीं लगाना चाहते हैं तो आप ऑयल भी ले सकते हैं, आप मल्टीविटामिन ऑयल्स का यूज़ कर सकते हैं, आप वो भी लगा देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है कि आपको फेस के ऊपर क्रीम की लेयर लगा के छोड़नी है या फिर ऑयल की, तभी आपको नेक्स्ट स्टेप पे जाना है, ठीक है। क्रीम की लेयर पूरे फेस पर लगाने के बाद आप फेस पर लगाएंगे गॉस, जो पट्टी होती है उसको हम यूज करेंगे फेस पर। तो उसको हम वार्म वैक्स में डिप करेंगे, then squeeze करेंगे और फिर उसे फेस पर गॉस की एप्लीकेशन कर देंगे। और उसे कैसे हमें स्क्वीज करना है, कैसे डिप करना है, वो मैं आपको डेमो में बताऊंगी तो अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। स्ट्रिप लगा देने के बाद हम उसके ऊपर अप्लाई करेंगे वैक्स ब्रश की हेल्प से। इसमें हमारा जो ब्रश होता है वो ब्लीच ब्रश यूज होता है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से यूज होता है। तो आप इसमें आईज और लिप एरिया को अवॉइड करेंगे, आप आईज पर और लिप्स पर नहीं अप्लाई करेंगे पैराफिन वैक्स को, ठीक है। हम लिप एरिया पर कर सकते हैं, बट बशर्ते कि जो आप एप्लीकेशन कर रहे हैं वो आपकी जो एप्लीकेशन है बहुत अच्छी होनी चाहिए, अदरवाइज वो मुंह के अंदर जाएगा। तो जब आप एप्लीकेशन कर रहे हैं वो मुंह के अंदर नहीं जानी चाहिए वैक्स, तब आप लिप एरिया पर लगा सकते हैं। अगर आप परफेक्शन के साथ लगा सकते हैं तो आप लिप एरिया पे भी एप्लीकेशन कर सकते हैं, क्योंकि लिप एरिया भी बहुत ज़्यादा ड्राई होता है तो आप वहां पर भी लगा सकते हैं। और आपका आपके जो क्लाइंट है वो भी कंफर्टेबल होने चाहिए, तभी आप लिप एरिया पर अप्लाई कीजिएगा, otherwise lip and eye area को हम अवॉइड करेंगे। बाकी पूरे फेस पर हम पैराफिन वैक्स की एप्लीकेशन करेंगे। कितनी एप्लीकेशन करनी है, कैसे करनी है, वो हम बताएंगे आपको डेमो वाले वीडियो में। तो warm paraffin wax is gently brushed over entire face, पूरे फेस एंड नेक पे हम लगा देंगे और इसको हम रिपीट करेंगे क्योंकि इसको हम एक हमें एक थिक मास्क की तरह लगाना होता है। तो उसके बाद हमारा ये वाला स्टेप है। Then उसके बाद हम इसे छोड़ देंगे इसी तरीके से 15 से 20 मिनट के लिए, जिससे हमारे फेस को जो हमने paraffin wax treat facial treatment किया है उसके पूरे बेनिफिट्स मिले। तो हम 15 से 20 मिनट के लिए उसे इसी तरीके से छोड़ देंगे। तो हम पूरे फेस पर जो पैराफिन वैक्स है उसकी एप्लीकेशन कर देंगे, नेक पर, फेस पर, और इस जो प्रोसेस है इसका इसे हम रिपीट करेंगे क्योंकि हमें इसे एक थिक मास्क की तरह लगाना होता है। तो ठीक है, मैं लगा के बताऊंगी आपको डेमो में। उसके बाद हम इसे, हमारा जो स्टेप होगा जब हम एप्लीकेशन कर देंगे तो हमें इसे 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देना है, ताकि हम जो फेशियल ट्रीटमेंट कर रहे हैं पैराफिन वैक्स फेशियल ट्रीटमेंट उसका उसके सारे पूरे बेनिफिट्स हमारे स्किन को मिले। तो 15 से 20 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। नेक्स्ट जब वो ठंडा हो जाएगा, जब हम उसे टच करके देखेंगे, क्लाइंट से पूछेंगे कि उन्हें हीट फील हो रही है या नहीं हो रही है। अगर वो ठंडा हो जाता है तब हम उसे रिमूव करेंगे।
ऊपर की तरफ लिफ्ट करते हुए हम उसको रिमूव कर लेंगे। बहुत इजीली वो निकल आता है क्योंकि हमने नीचे गॉज लगाया हुआ होता है। ठीक है, तो इसके बाद जब हम उसे निकाल देंगे, पैराफिन वैक्स के जो फेशियल जो हमने लगाया था उसे हम निकाल देंगे। देन हम फेस को अच्छे से वाइप कर देंगे वेट कॉटन की हेल्प से, ताकि फेस पर कुछ भी लगा है, ऑयल जो हमने लगाई थी, क्रीम जो लगाई थी, उस एक्सेस क्रीम एंड ऑयल को हम हटा देंगे। उसके बाद हम लगाएंगे मॉइस्चराइज़र, देन सनस्क्रीन लगाएंगे और इस तरीके से हमारा जो फेशियल है paraffin wax facial treatment complete होता है। देन हम हेडबैंड रिमूव करेंगे, क्लाइंट को बैठने में हेल्प करेंगे और क्लाइंट के बैक पर जो प्रेशर पॉइंट्स होते हैं वो प्रेशर पॉइंट्स देंगे क्लाइंट्स को, मसाज करेंगे हल्की सी ताकि क्लाइंट को और ज़्यादा रिलीफ फील हो। ठीक है, तो इस तरीके से हम पूरा अपना पैराफिन वैक्स फेशियल करेंगे और इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो once in a two week और एज रिक्वायरमेंट है, आप दो सप्ताह में एक बार कर सकते हो और जैसे भी क्लाइंट की स्किन को नीड है आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हो।
तो दोस्तों ये थी हमारी पैराफिन वैक्स फेशियल ट्रीटमेंट की पूरी theory step by step. I hope कि आपको समझ में आई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट अगर आपके रह भी गए हैं, कोई डाउट है आपका, तो जब आप डेमो देखेंगे इसका तो आपके वो डाउट भी क्लियर हो जाएंगे। तो जल्दी मैं इसका डेमो की वीडियो भी अपलोड करती हूँ, कल या परसों तक मैं इसके डेमो की वीडियो भी अपलोड कर दूंगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास ही बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें और आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। क्योंकि दोस्तों मैं आपको इस चैनल पर करा रही हूँ फुल प्रोफेशनल ब्यूटिशियन का कोर्स, जिसमें मैं आपको स्किन, मेकअप एंड हेयर तीनों चीज़ों की नॉलेज दूंगी, वो भी बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और आज का वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। और जिन लोगों ने मुझे ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है, जो मेरे वीडियोस को देखते हैं, उन सभी को दिल से थैंक यू इतना सपोर्ट करने के लिए। और मुझे बहुत खुशी मिलती है आप लोगों के कमेंट्स को पढ़कर, तो so thank you so much. तो दोस्तों चलिए जल्दी ही मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का और यूं ही प्यार बांटते रहिए। Take care, bye bye.